निर्जला एकादशी 2024 में कब है, नोट करें डेट, पूजा मुहूर्त। साल भर में कुल 24 यानी हर महीने में दो एकादशी का व्रत किया जाता है। पुराणों में इसे सर्वश्रेष्ठ व्रत माना जाता है। इसके प्रताप से धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष चारों पुरुषार्थ की प्राप्ति होती है। वैसे तो हर महीने की एकादशी का महत्व है, लेकिन ज्येष्ठ माह में आने वाली निर्जला एकादशी सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है। सुहागिनों तपस्वी को निर्जला एकादशी का बेसब्री से इंतजार रहता है। जाने साल 2024 में निर्जला एकादशी कब है, जाने डेट, पूजा मुहूर्त और इसका महत्व। तो आइए जानते हैं ये किस दिन आने वाली है, किस दिन पड़ने वाली है। इस साल निर्जला एकादशी 18 जून 2024 मंगलवार को है। निर्जला यानी यह व्रत बिना जल ग्रहण किए किया जाता है, इसलिए सभी एकादशियों में ये व्रत कठिन तप और साधना के समान महत्व रखता है। इसे भीमसेनी एकादशी भी कहा जाता है, पांडव एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। निर्जला एकादशी 2024 में मुहूर्त। पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि 17 जून 2024 को सुबह चार बजकर तैंतालीस मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 18 जून 2024 को सुबह छह बजकर चौबीस मिनट पर इसका समापन होगा। विष्णु पूजा का मुहूर्त सुबह आठ बजकर तिरपन मिनट पर, दोपहर दो बजकर सात मिनट पर होगा। निर्जला एकादशी 2024 व्रत पारण का समय। निर्जला एकादशी व्रत का पारण 19 जून 2024 को सुबह पाँच बजकर चौबीस मिनट से सुबह सात बजकर अट्ठाईस मिनट के बीच किया जाएगा। इस दिन द्वादशी समाप्त होने का समय सुबह सात बज के अट्ठाईस मिनट रहेगा। निर्जला एकादशी का महत्व। जहां साल भर की अन्य एकादशी व्रत में आहार संयम का महत्व है, वहीं निर्जला एकादशी के दिन आहार के साथ ही जल का संयम भी जरूरी है। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार बहुभोजी भीमसेन ने व्यास जी से मोक्ष प्राप्ति का उपाय जाना। तब व्यास जी ने उन्हें एकादशी व्रत करने को कहा, लेकिन भूख बर्दाश्त न कर पाने के कारण हर महीने एकादशी व्रत करना भीमसेन के लिए मुश्किल था। तब व्यास जी ने उन्हें निर्जला एकादशी व्रत करने की सलाह दी और कहा कि ये व्रत सभी 24 एकादशियों का फल प्रदान करेगा। इसके प्रताप से उन्हें स्वर्ग मिला और मोक्ष को प्राप्त हुए। सुहागिनों को मिलता है अखंड सौभाग्य। जैसे कि निर्जला नाम से स्पष्ट है, इस दिन व्रती को अन्न तो क्या जल ग्रहण करना भी वर्जित है। ज्येष्ठ की गर्मी में बिना पानी के व्रत करना बेहद मुश्किल है। यही कारण है कि निर्जला एकादशी सबसे कठिन व्रत माना जाता है, लेकिन इसका फल भी कई गुना मिलता है। जो भी सुहागिन महिला व्रत रख पूजा करती हैं, उसे अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है, पति की आयु लंबी होती है। इस दिन विधि पूर्वक जल कलश का दान करने वालों के सारे पाप धुल जाते हैं, जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाता है। निर्जला एकादशी पूजा विधि।
निर्जला एकादशी तिथि के सूर्योदय से अगले दिन द्वादशी तिथि के सूर्योदय तक जल और भोजन ग्रहण नहीं किया जाता है। एकादशी के दिन प्रातःकाल भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करें। इसके बाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें, कथा सुने, जल से कलश भरें, उसे सफ़ेद वस्त्र से ढककर रखें, उस पर चीनी तथा दक्षिणा रखकर ब्राह्मण को दान दें। सुहागिनें इस दिन सुहाग सामग्री बांटें। दिन भर इन बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। नंबर एक, पवित्रीकरण के समय जल आचमन के अलावा अगले दिन सूर्योदय तक पानी नहीं पिएं। नंबर दो, दिन भर कम बोलें और हो सके तो मौन रहने की कोशिश करें। नंबर तीन, दिन भर ना सोएं और किसी से झगड़ा वाद विवाद ना करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर करें ताकि दूसरे लोगों भी इस इन सभी चीज़ों का लाभ उठा सके और एकादशी का व्रत का नियम और महत्व जान सके और ये किस दिन है। तो सभी को एकादशी की शुभकामनाएं। मिलेंगे हम आपको एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ। पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा।